नौ नंबर नौ नंबर मंगल का नंबर है। मंगल शक्ति, मंगल मजबूती, मंगल ठोस, हिम्मत। मंगल वाला व्यक्ति आलोचना करने में समय नहीं लगाता और आलोचना सहन नहीं करता, दोनों ही है। शब्दावली बिगड़ती देर नहीं लगती और शब्दावली सहन भी नहीं करता, दोनों ही है। नौ नंबर वाला व्यक्ति मुश्किलों से डरता नहीं, बड़े मुश्किल काम भी कर जाता है। निडर लोग होते हैं ये नौ नंबर वाले। जिस काम के पीछे पड़ जाए उसे पूरा खोड़ के, पूरा करके छोड़ते हैं। डिसीजन तुरंत लेते हैं। Please keep your mic off. Decision तुरंत लेते हैं। जोशीले होते हैं। भाईचारा बहुत होता है इनमें, सहानुभूति बहुत होती है, उत्सुकता बहुत होती है इनमें। ये लोग दबते नहीं है, डरते नहीं है। सेल्फ रिस्पेक्ट अच्छी होती है, खुद में ही अच्छी देते हैं और होती भी है। सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए दूसरों से लड़ मरते हैं। ऐसे लोग सपोर्ट बहुत स्ट्रॉन्ग करते हैं। Supporter, they are very strong supporters. Now number वाला सपोर्टर बहुत स्ट्रॉन्ग है। रिलेशन के मामले में, संबंध के मामले में हमेशा गर्मी रहती है। लड़ाई होती है, शॉर्ट टेम्पर हो जाते हैं, लेकिन छोड़ते नहीं है। इनके अंदर कोई इंस्पिरेशन या एक आसान शब्दों में इनको कोई थोड़ा पुश कर दे, फायर इग्नाइट कर दे इनमें, ये बंदर की तरह अपने आप चलते हैं फिर डूडू की बजाते हुए, नहीं तो सुस्त बैठेंगे। बट इनके अंदर कोई आग लगा दे तो चलना शुरू हो जाएँगे।
बहुत स्ट्रांग कार्य का इनकी अंदर कार्य करने की क्षमता बहुत स्ट्रांग होती है। इनिशिएटर नहीं होते लेकिन ये, इन्हें पुश चाहिए। ऑफ़िस में बोलते हैं इन्हें they kick start, but once they start they do not stop. जो काम कोई ना कर रहा हो इनको दे दो, rest assure they will do, but दे के इग्नाइट कर दो, rest assure they will do it. सात नंबर वाला, नौ नंबर वाला व्यक्ति, नौ सत्ताईस अठारह, सत्ताईस दो और सात, दो और सात का गहरा मिलाव, गंभीर नंबर है ये, बहुत ही गंभीर नंबर है। गहराइयों में विश्लेषण करने वाला नंबर है, ऑकल्ट के अंदर रुचि रखने वाला नंबर है, अंदर तक जाने वाला नंबर है, गहराई तक जाने वाला नंबर है ये। किसी भी बात की गहराई में जाता है ये, ऊपर ऊपर से कार्य नहीं करता ये, और व्यक्त नहीं करेगा, बताएगा नहीं कितना डीप अंडरस्टैंडिंग की है, कितनी डीपनेस तक गया, बताएगा नहीं ये अपने आप से, अपने आप से लिमिटेड बताएगा, बट गहराई स्ट्रांग है इनमें, इनकी समझ बहुत स्ट्रांग है। दो नंबर सेल्फ सबकॉन्शियस माइंड है, और सात नंबर मोक्ष, very strong self conscious mind, बहुत जल्दी बात की गहराई को समझते हैं बट व्यक्त नहीं करते, और व्यक्त करनी पड़ जाए तो डरते नहीं है, बट करते नहीं जल्दी से। But if you, as I said, if you ignite it, इनको पुश करोगे, इनको, इनको धक्का दोगे, गर्म करोगे, उंगली करोगे, and when they start they do not stop. सत्ताईस नंबर है। तभी अंदर बाहर की सारी बातें खोल देंगे, सारे राज खोल देंगे, फिर ये दूध का दूध पानी का पानी कर देंगे, चाहे मौसम बिगड़ जाए कोई दिक्कत नहीं, फिर नहीं, फिर नहीं सोचते। ऐसे लोगों को शांति रहना अच्छा है, इन्हें भड़काओ मत, शांति रहेंगे लोग, अच्छा रहता है। अट्ठारह नंबर वाले, एक और आठ से मिला, सूर्य और शनि से मिला आठ नंबर।
जब तक ये सफल ना हो जाए तब तक ये ये ऑटो इग्नाइट है। जब तक ये सफल ना हो जाए तब तक ये कार्य पे लगे रहेंगे। ये ऑटो इग्नाइट है, इन्हें इग्नाइट नहीं करना पड़ता। ये बहुत स्ट्रांग प्रबंधक समाज सेवक है। नौ नंबर समाज सेवक है, ह्यूमैनिटेरियन नंबर है नौ नंबर। नौ नंबर वो नंबर है जो कहता है काम निपटाओ, get the work done, complete करो, completion, there completion seeker, strong will power, strong compassionate, strong courage. They usually strive for perfection, but अगर परफेक्शन नहीं भी हुआ तो भी कहते हैं काम को निपटाओ, but they try for perfection. लेपा पोती नहीं करते, क्विक करते, क्विक है, वेरी क्विक है। इनके साथ सद्भावना से प्यार से पेश आना पड़ता है। अगर प्यार से पेश नहीं आओगे और they get argumentative, then they are very daring. तो शांति रखो इनसे, प्यार से पेश आओ। स्ट्रगल बहुत है लाइफ में, बट इनकी स्ट्रगल ही इनका सक्सेस का कारण है। नौ नंबर ड्रेस जॉब है, ड्रेस जॉब है नौ नंबर, वर्दी जॉब है। नौ नंबर कोई भी वो काम जिसमें मेहनत मशक्कत हो, नौ को रिलेट करता है। काटना काटना फाड़ना इंसान को, वो भी नौ नंबर है। दांतों को तोड़ना नौ नंबर है। डॉक्टर भी तोड़ता है और बॉडी बिल्डर भी तोड़ता है, दोनों नौ है। डॉक्टर भी शरीर को काटता है और यूनिफॉर्म वाला भी शरीर काटता है, दोनों नौ है।
सर यूनिफॉर्म में ये सारे फोर्सेस वाले भी आ गए ना सर?
फोर्सेस वाले भी आते हैं, यूनिफॉर्म जॉब है, दोनों नौ है। डॉक्टर भी शरीर काटता है, वो भी शरीर काटता है।
Now, how is the relation between father and son, or, uh, whosoever, whether male or female, with the father?
एक बार मैं नौ पूरा कर लेता हूँ।
They are strong channelize people, they are strong channelize people. अगर इनके जीवन में चैनलाइजेशन प्रॉपर नहीं होगा तो बहुत बड़ा एक आ, अपने आप में बहुत ही इम्बैलेंस लाइफ होगी, बहुत ही अग्रेसिव इम्बैलेंस लाइफ होगी। You see a people with 9 number, they are very strong, very balanced, and you see with the 9 number, they are very like उज्जड़ की तरह होते हैं, क्योंकि उनको चैनलाइजेशन करना नहीं आता। Those who learn to do channelization, they are very powerful. और यही 9 नंबर उत्पात की जड़ बन जाती है जब चैनलाइजेशन नहीं होता। तो 9 नंबर बहुत बड़ी एनर्जी है, जितनी ज्यादा मात्रा में एनर्जी होती है उसको उतना ज्यादा चैनलाइजेशन चाहिए। एनर्जी चैनलाइज नहीं होगी तो वो आतंक मचाएगी। सो 9 नंबर वाले के पास पावर बाय डिफॉल्ट है, उनको चैनलाइजेशन में डालना पड़ेगा। इधर बाय उनको जॉब ऐसी मिल जाए जो फौज की हो या वर्दी की जॉब हो, जो चैनलाइज लेके जाए। यही वो 9 नंबर है जब मार पिटाई अपशब्द लड़ाई झगड़े की तरफ बढ़ जाता है, क्योंकि वो चैनलाइज नहीं हुई। वो एनर्जी उसमें भी थी बट वो चैनलाइज नहीं हुई। किसी भी एक्टिविटी को करने के लिए एक हिम्मत चाहिए, एक डेयरनेस चाहिए, चाहे वो क्राइम हो, चाहे वो डॉक्टर का फील्ड हो जिसमें शरीर काटना है, चाहे वो फौज का फील्ड हो जिसमें दुश्मन मारना है, उसमें एक डेयरिंग पर्सनैलिटी चाहिए। उसके लिए 9 नंबर आग फायर चाहिए चाहिए। चैनलाइज होगी, समाज के लिए काम करेगी, दुनिया के लिए काम करेगा। चैनलाइज नहीं होगा, आतंक के लिए काम करेगा, क्राइम के लिए काम करेगा। That's a difference. तो मैं वापस अ-, अ, 18 पे आता हूँ। 18 को बताते बताते 9 पे आ गए थे हम। तो 18 में हिम्मत होती है। दे आर स्ट्रांग प्रबंधक, दे आर स्ट्रांग सेवक। जीवन में मुश्किलें बहुत आती है, लेकिन ये मुश्किलों से निकल जाते हैं। आठ नंबर, नौ नंबर इटसेल्फ, नौ number itself very strong self esteem, strong power, ऊर्जा बहुत स्ट्रांग होती है इनमें, योग्यता बहुत स्ट्रांग होती है इसमें। 9 नंबर इटसेल्फ ऐसे लोग हैं जो ह्यूमैनिटेरियन भी है, दूसरों की सहायता करने वाले हैं। ऐसे लोग हैं जो अपने आप में हिम्मत रखते हैं किसी से भी भिड़ने की, किसी से भी जीतने की।
अपोजिशन अपोजिशन पार्टी को हराने की इनमें हमेशा पावर रहती है। बट ये लोग आदर्शवादी हैं, खुले विचारों वाले होते हैं, घबराते नहीं, भरी सभा में किसी को कुछ बोलते हैं। ये वो जाट है जो भरी सभा में किसी को थप्पड़ मार दे। यहाँ फर्क डर का आता है, ये लोग डरते नहीं है, लेकिन ये लोग चैनलाइज एनर्जी होती है तो सही काम करते हैं, अगर एनर्जी चैनलाइज ना हो तो ये तकलीफ का कारक है।